जिसने भी जनता का धन लूटा है, जिसने जॉब के एवज में औने पौने दाम पर गरीबों से ज़मीनें हड़पी है, जिसने 600 करोड़ का मोटा घोटाला, गौ माता का चोरी, चारा चोरी करने के बाद घोटाला किया है, तो उसको तो उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। और इसीलिए आज जांच के बाद यदि जांच एजेंसी आपके कई बार कोर्ट जाने के बाद भी आपको कोई राहत नहीं मिलती है और जांच एजेंसी उसमें कानूनी प्रक्रिया को आगे बढ़ाती है, तो इसमें सवाल तो ये होना चाहिए कि किस प्रकार से जो लोग युवाओं की रोज़गार की बात करते हैं तो रोज़गार को लैंड के नाम पर, लैंड छीनने के नाम पर वन फोर्थ और वन फिफ्थ प्राइस पर गरीबों की ग्रुप सी की ग्रुप डी की जो जॉब के लिए अप्लाई करते हैं उनकी लैंड को लेकर आपने नौकरियां दी और कैसे उनका शोषण किया, आज उसका भांडाफोड़ हुआ है। ये रिवर्स रॉबिनहुड है। रॉबिनहुड तो अमीरों से चोरी करके गरीबों को देता था, ये रिवर्स रॉबिनहुड में ये प्रथम परिवार भ्रष्टाचार का गरीबों से चोरी करता है, उनकी ज़मीन हड़पता है और अपनी जेबें भरता है और 600 करोड़ का घोटाला करता है। तो इसमें जो कानूनी कार्रवाई थी वो कानून सम्मत हो रही है।